दोस्तों, क्या आपको HDMI eARC या HDMI ARC connection में कुछ प्रॉब्लम आता है, या आपको जानना है HDMI eARC या HDMI ARC का कनेक्शन कैसे करना है, तो ये वीडियो में मैं आपका सभी डाउट क्लियर करने वाला हूँ। Hi friends, this is Bibhudatta from sahootechnoguide. आज का ये वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ आप आपका टीवी टू Soundbar या Home Theater को HDMI eARC या HDMI ARC में कैसे कनेक्ट करेंगे। अगर ये वीडियो आप हमारे चैनल में पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को जरूर subscribe कीजिए एंड लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए। So friend, let's get started. दोस्तों, लगभग दो साल पहले मैं एक वीडियो बनाया था जिसमें बताया था HDMI ARC में आप आपका टीवी टू Soundbar को कैसे कनेक्ट करेंगे। तो वीडियो में बहुत सारे व्यूअर्स का कनेक्शन भी हो गया था, बट कुछ कुछ व्यूअर्स हमारा थे जिनका बहुत सारे कंफ्यूजन था। एंड और एक पॉइंट है कि उस time HDMI eARC ज़्यादा नहीं था, तो मैं सोचा और एक नया वीडियो बना दूं जिसमें HDMI eARC and HDMI ARC ये दोनों के बारे में आपको डिटेल्स बता दूं। तो ये पहले आप समझ लीजिए कि HDMI जैसे कि हाई डेफिनेशन मल्टीमीडिया इंटरफेस, तो ये HDMI का एक रहता है eARC, means ये एनहांस ऑडियो रिटर्न चैनल है, और एक है HDMI ARC audio return channel. तो यहाँ से आपको थोड़ा बहुत समझ में आ गया होगा कि एक एनहांस है, एक नॉर्मल है, मीन्स वो डेफिनेटली हायर वर्जन होगा। तो ऐसा ही है, जो HDMI eARC है वो हायर वर्जन आप समझ लीजिए ARC का है, जिसका ऑडियो बैंडविड्थ ज़्यादा है। तो आप इतना समझ लीजिए कि HDMI eARC जो है ये HDMI ARC का हायर वर्जन है, उसका ऑडियो बैंडविड्थ जो है वो ज़्यादा है। तो पहले मैं आपको कुछ पॉइंट्स बता देता हूँ, वो पॉइंट्स को पहले आप समझ लीजिए, उसके बाद ही मैं आपको कनेक्शन दिखाऊंगा, फिर आपको कनेक्शन समझ में आएगा। तो ये कनेक्शन करने से पहले ये पॉइंट आप समझ लीजिए, जैसे कि आपको पहले जानना है कि आपका टीवी में HDMI eARC या HDMI ARC का पोर्ट है या नहीं, या आपका Soundbar में या Home Theater में HDMI eARC या HDMI ARC है या नहीं। तो आपका टीवी में आपको जानने के लिए आप टीवी का पोर्ट आप चेक कर सकते हैं, उसमें आपको दो तीन HDMI port मिलेगा। अगर आपका टीवी 2019 के आगे है, जैसे 19, 20 या 22 तक है, तो उसमें डेफिनेटली एक HDMI ARC port होगा। अगर आपके पास पुराना टीवी है तो आप चेक कर सकते हैं, एक HDMI port के नीचे आपको HDMI ARC लिखा होगा या HDMI eARC लिखा होगा। और कुछ मॉडल टीवी में आपको ऑडियो आउट लिखा रहता है, जिसे कि HDMI port के नीचे आपको लिखा रहता है ऑडियो आउट, जैसे मोटोरोला टीवी वगैरह में रहता है। अगर आपका टीवी में HDMI eARC है तो भी आपका टीवी के जो HDMI port है उसके नीचे लिखा रहेगा HDMI eARC। कुछ मॉडल में लिखा नहीं रहता है, फिर भी आप उसका यूजर मैनुअल से या उसका डिस्क्रिप्शन से आप पता कर सकते हैं आपका टीवी में HDMI eARC है या नहीं। अगर हम Soundbar का बात करते हैं तो मैक्सिमम Soundbar में आपको आज के डेट में HDMI ARC का पोर्ट तो मिल ही जाता है, बट कुछ हाई एंड साउंड सिस्टम रहता है या Home Theater सिस्टम रहता है जिसमें आपको HDMI eARC भी मिलता है। तो उसके साथ और एक ट्विस्ट भी है, अगर आपके पास एक 4K sound bar है या 4K home theatre system है तो उसमें आपको दो तीन HDMI port मिलता है। तो वो जगह में आपको चेक करना है कौन सा HDMI port के नीचे लिखा है, HDMI eARC या HDMI ARC या ऑडियो आउट, ये तीनों आप चेक कर लीजिए तो आपको समझ में आ जाएगा आपका टीवी या साउंड बार में HDMI eARC या HDMI ARC port है या नहीं। अगर ये दोनों पोर्ट है तो ही आप कनेक्शन कर सकते हैं। तो नेक्स्ट और एक मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है, जैसे कि ये कनेक्शन के लिए आपको एक HDMI cable का जरूरत पड़ेगा। तो हमेशा आप अच्छा क्वालिटी का HDMI cable use कीजिए। जैसे कि अगर आपका टीवी में HDMI eARC port है और आपका साउंड बार या Home Theater में HDMI ARC port है तो भी आप कनेक्शन कर सकते हैं, क्योंकि मैक्सिमम व्यूअर्स का ये सोच था कि HDMI eARC to eARC he connect होता है, ऐसा नहीं है। अगर आप HDMI eARC से HDMI ARC को भी कनेक्ट करेंगे तो भी कनेक्शन हो पाएगा। जैसे कि मैं आपको डेमो दिखाने के लिए जो टीवी एंड जो साउंड बार रखा हूँ, टीवी में HDMI eARC port है एंड हमारा जो साउंड बार है उसमें HDMI ARC port है, तो वो दोनों में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आता है। अगर आपके पास वाइस वर्सा है, मीन्स आपका साउंड बार में HDMI eARC port है या आपका टीवी में HDMI ARC port है, तो भी दोनों को आप कनेक्ट कर सकते हैं। अगर आपका टीवी में HDMI eARC port है एंड आपका साउंड बार या Home Theater सिस्टम में HDMI eARC port है, तो दोनों कैपेबल है हाई ऑडियो बैंडविड्थ रिसीव करने के लिए। तो वो सिचुएशन में आप हमेशा 48 Gbps का केबल ही यूज़ कीजिए, मीन्स 48 Gbps का HDMI cable ही यूज़ कीजिए, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दिया हूं, आप चेक कर सकते हैं। अगर आपका टीवी में HDMI eARC है एंड आपका जो ऑडियो सिस्टम है साउंड बार या Home Theater सिस्टम उसमें नॉर्मल HDMI ARC है, तो आप 18 Gbps का HDMI cable use कर सकते हैं, या वाइस वर्सा अगर है तो भी आप 18 Gbps का HDMI cable use कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी दिया हूं। अगर आपका टीवी में HDMI ARC है एंड आपका साउंड बार में भी HDMI ARC है, तो भी आप 18 Gbps का HDMI cable use कर सकते हैं। तो मिनिमम इतना स्पीड का अगर आप HDMI cable use करते हैं तो आपका साउंड क्वालिटी बहुत ही अच्छा आएगा। अगर आप ऑर्डिनरी केबल यूज करेंगे तो सिचुएशन में आपको साउंड क्वालिटी इतना अच्छा नहीं मिलेगा या कोई कोई सिचुएशन में आपको साउंड आएगा भी नहीं। तो इसीलिए आप हमेशा इतना स्पीड का केबल यूज कीजिए तो आपको अच्छा परफॉर्मेंस मिलेगा। तो और एक पॉइंट आपको बताना चाहता हूँ, जैसे नॉर्मली इंडिया में बहुत सारे लोग का ऐसे कंप्लेन भी है या प्रॉब्लम भी आता है कि उनका कनेक्शन ठीक से हो नहीं पा रहा है। तो कुछ केसेस में मैं देखा हूँ कि लोग क्या करते हैं, जैसे कि आपका घर में कुछ फर्नीचर आप बनाए हैं या टीवी कोई कंजेस्टेड प्लेस में है तो उस जगह में केबल को बेंड कर देते हैं, कोई भी जगह में वो बेंड हो जाता है तो कुछ दिन तक आराम से चल जाता है, तो उसके बाद कभी कभार प्रॉब्लम आ जाता है। तो हमेशा आप एक चीज़ ध्यान रखिए, आपका टीवी टू Soundbar तक जो भी कनेक्शन है, कोई भी जगह में केबल बेंड नहीं होना चाहिए, केबल आराम से जाना चाहिए, तब जाके आपको अच्छा साउंड क्वालिटी मिलेगा एंड आपका जो केबल का ड्यूरेबिलिटी भी अच्छा रहेगा। तो इतना पॉइंट समझने के बाद मैं आपको दिखाऊंगा टीवी टू Soundbar को आपको कनेक्शन कैसे करना है। कनेक्शन बहुत ही सिंपल है। टीवी का जैसे मैं आपको बताया HDMI ARC या eARC का जो पोर्ट है उससे एक HDMI cable में आपको कनेक्ट करना है आपका Soundbar का HDMI eARC या ARC port में। जस्ट आपको ध्यान देना है, अगर आपके पास 4K soundbar है तो उसका HDMI eARC port या HDMI ARC port में ही आपको कनेक्ट करना है। तो ये कनेक्शन में पहले आपको आपका Soundbar या Home Theater सिस्टम में जो HDMI eARC लिखा है या HDMI ARC का पोर्ट है उसमें ही HDMI cable को कनेक्ट करना है। तो उसके बाद आपको जाना है टीवी का HDMI port में। जैसे ये टीवी में आप देख सकते हैं ये जगह में दो HDMI port है जो कि HDMI 3 and HDMI 2 है। अगर हम ऊपर देखेंगे तो ये जगह में एक HDMI port है जिसमें HDMI 1 eARC लिखा है। अगर आपका टीवी में HDMI ARC या HDMI का eARC port लिखा है तो आपको उसमें कनेक्ट करना है। अगर आपका टीवी में HDMI के नीचे ऑडियो आउट वगैरह लिखा है तो पोर्ट में भी आप HDMI cable को कनेक्ट कर सकते हैं। तो जैसे ही आप कनेक्ट कर देते हैं, पहले आपको Soundbar में जाना है। आपका Soundbar में एक मोड का बटन रहेगा या इनपुट का बटन रहेगा, तो उसमें आप सभी इनपुट को चेंज कर सकते हैं। जैसे मैं आपको बताया था ये 4K soundbar है तो इसमें HDMI 1 आता है, उसके बाद HDMI 2 आता है, उसके बाद इसमें ब्लूटूथ आता है, उसके बाद ऑक्सिलरी आता है, उसके बाद ऑप्टिकल आता है, उसके बाद ARC आता है। तो ARC means हमारा ऑडियो रिटर्न चैनल है। तो इसको पहले आपको ARC में सेट कर देना है, या आपका Soundbar या Home Theater सिस्टम में जो भी HDMI ARC या HDMI ARC का पोर्ट रहेगा उसमें आपको सिलेक्ट कर देना है। तो उसके बाद आपको टीवी का सेटिंग में जाना है। जैसे कि आज के डेट में LG का वेब OS आता है या सैमसंग का टीजन OS आता है या पुराना एंड्रॉयड OS आता है या गूगल टीवी OS आता है। तो मैं लेटेस्ट गूगल टीवी OS में दिखाता हूँ, तो लगभग सभी OS में सेटिंग सेम है। तो आपको सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको चूज करना है ऑडियो सेटिंग। तो जैसे डिस्प्ले एंड साउंड है तो हम साउंड के अंदर जाते हैं। तो कुछ एंड्रॉयड OS में साउंड के अंदर ही सभी सेटिंग है, बट गूगल टीवी OS में ऑडियो आउट का अलग सा सेटिंग है, तो इसमें आपको जाना है। इसमें जाएंगे तो आपको ऑडियो आउट जो है ये चार ऑप्शन दिखाएगा, TV speaker, ARC, Bluetooth, W I S S speakers. तो आपको ये ए आर सी में कनेक्ट करना है या डिफ़ॉल्ट ये ए आर सी में ही चला जाता है। अगर आपका टीवी में HDMI eARC है तो ये अलग है, तो इसका सेटिंग आपको ऑलवेज ऑन रखना है या ऑटो में रखना है। अगर ई आर सी नहीं है तो आपको सिंपल यहाँ पे ये चेक कर लेना है कि ऑडियो आउट में ए आर सी है या नहीं है। अगर नहीं होगा तो आपको सिलेक्ट करना है। तो जैसे ही आप नीचे आते हैं तो आपको मिलता है डिजिटल ऑडियो आउट। तो इसमें आपको पांच ऑप्शन मिलता है। तो लगभग सभी टीवी में, एडवांस टीवी में ये पांच ऑप्शन रहता ही है। अगर आपका टीवी में पुराना टीवी है तो आपका टीवी में ये ऑटो नहीं रहेगा या पास थ्रू नहीं रहेगा। अगर आपका टीवी डॉल्बी डिजिटल सपोर्ट नहीं करता है तो ये डॉल्बी डिजिटल या डॉल्बी डिजिटल प्लस ये नहीं रहेगा। बट ये जो ऑप्शन है पीसीएम, पोस्ट कोड मॉड्यूलेशन, तो ये ऑप्शन जरूर रहेगा, तो इसको आप सिलेक्ट कर दीजिए। अगर आपका टीवी में सभी ऑप्शन है तो आप ऑटो में सेट कर सकते हैं, या आपका टीवी में पास थ्रू है तो पास थ्रू भी सपोर्ट कर सकते हैं। जैसे कि अगर आप डी टी एच यूज़ करते हैं या Amazon Fire TV stick use करते हैं, मीन्स आपका जो HDMI port है उसमें दूसरा कोई भी डिवाइस कनेक्टेड है तो आप पास थ्रू में सेट कर सकते हैं। अगर आपको ऑटो में सेट करना है तो सबसे आसान या इजी जो है ऑटो में आप सेट कर सकते हैं। अगर कोई भी ऑप्शन नहीं है तो आप पीसीएम में सेट कर दीजिए। तो इतना सेट करने के बाद डेफिनेटली आपका साउंड जो है टीवी का वो साउंड बार में आ जाएगा। जैसे मैं यहाँ पे कुछ कंटेंट प्ले करके आपको सुना देता हूँ। तो HDMI eARC या HDMI ARC connection में अगर आप टीवी या साउंड बार किसी का रिमोट से भी वॉल्यूम कम ज़्यादा करते हैं तो भी आपका टीवी का वॉल्यूम भी वहाँ पे कम ज़्यादा होगा, उसके साथ साथ साउंड बार में भी आपको वॉल्यूम कम ज़्यादा होगा। बट ये कनेक्शन में आपका टीवी का स्पीकर जो है म्यूट हो जाता है, ओनली आपको साउंड मिलता है साउंड बार या Home Theater में। तो अभी हम फिर से सेटिंग में जाते हैं। जैसे ये ऑडियो आउट का सेटिंग है तो ये जगह मैं आपको बता देता हूँ, जैसे कि हम पीसीएम सिलेक्ट किए थे तो ये जगह में अगर आपके पास एक 5.1 चैनल का साउंड बार या Home Theater सिस्टम है तो ऊपर का तीन ऑप्शन को ही आप चूज कीजिए। आप कभी भी डॉल्बी डिजिटल या डॉल्बी डिजिटल प्लस को चूज मत कीजिए, क्योंकि ये दो मोड में प्रॉब्लम आपको ये आएगा कि अगर आपका कंटेंट जो है वो डॉल्बी डिजिटल नहीं है तो मे बी आपका दोनों स्पीकर ही काम करेगा, मीन्स फाइव चैनल से दो ही चैनल काम करेगा या तीन चैनल काम करेगा, बाकी दो चैनल काम नहीं करेगा, या कोई सिचुएशन में आपको साउंड टोटल आएगा ही नहीं। तो अगर 5.1 चैनल है या 7.1 चैनल है तो हमेशा आप ये ऊपर का तीन ऑप्शन ही चूज कीजिए, ऑटो, पास थ्रू या पीसीएम। अगर आपके पास एक डॉल्बी डिजिटल या डॉल्बी एटमॉस का 2.1 चैनल का साउंड बार या Home Theater सिस्टम है तो जाके आप ये दो ऑप्शन को चूज कर सकते हैं। जैसे कि मेरे पास अभी जो साउंड बार है ये डॉल्बी एटमॉस का 2.1 चैनल का है, तो ये जगह में मैं अगर डॉल्बी डिजिटल सेट कर देता हूँ तो आप सुन सकते हैं अभी भी आवाज़ आ रहा है, यहाँ पे आवाज़ बंद नहीं हुआ या स्लो नहीं हुआ, क्योंकि ये ओनली टू चैनल का है। अगर फाइव चैनल का रहेगा तो आपका सराउंडिंग स्पीकर काम नहीं करेगा, ओनली काम करेगा आपका फ्रंट का तीन चैनल। तो ये जगह में अगर डॉल्बी डिजिटल प्लस भी कर देता हूँ तो भी साउंड यहाँ पे आएगा।
जैसे आप सुन सकते हैं यहाँ पे साउंड आ रहा है। तो आपको ये चीज़ ध्यान देना है कि अगर 5.1 चैनल है तो ये तीनों ऑप्शन ही आपको चूज करना है। अगर आपका डॉल्बी डिजिटल या डॉल्बी एटमॉस का साउंड बार है उसमें ओनली 3 चैनल या 2 चैनल का है तो ये दोनों ऑप्शन भी आप चूज कर सकते हैं ऑलवेज। तो अभी मुझे लग रहा है आपका जितना भी डाउट था HDMI eARC या HDMI ARC के ऊपर सभी क्लियर हो गया होगा, या अगर आपका कुछ भी डाउट था कनेक्शन या सेटिंग के ऊपर सभी डाउट आपका क्लियर हो गया होगा। फिर भी अगर आपका कुछ भी डाउट है या कनेक्शन में आपको कुछ भी प्रॉब्लम आता है तो कमेंट सेक्शन में आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं बहुत जल्दी उसका आंसर आपको दे दूंगा। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपके लिए काफी हेल्पफुल रहा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। अभी आप हमको फेसबुक, इंस्टाग्राम एंड ट्विटर में फॉलो कर सकते हैं। हमारा सोशल मीडिया का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो ऐसे ही देखते रहे हमारा channel. Till then stay tuned.